हेलो बच्चों, आप सबका आपके अपने चैनल Govind Math Lectures में एक बार फिर से स्वागत है। तो प्रिय विद्यार्थियों, आज की इस क्लास में हम कक्षा 6 और 7 गणित विषय की workbook 2023-24 के कार्यपत्रक 24 को हल करना सीखेंगे। बच्चों, कार्यपत्रक 24 में हम तीन अंकों की संख्याओं की जोड़ और घटाव को सीखेंगे। क्या सीखेंगे बच्चों? तीन अंकों वाली संख्याओं को जोड़ना और घटाना सीखेंगे। देखो बच्चों, प्रश्न संख्या एक, हल कीजिए। बच्चों, चार सौ उनसत्तर में से क्या घटाए कि तीन सौ पिचानवे आ जाए? तो बच्चों देखो, नौ में से पांच जाएगा तो कितना आएगा? चार। छह में से नौ, तो बच्चों सोलह, छह में से नौ नहीं जाता तो बच्चों यहाँ से हासिल लेंगे, कितना जाएगा? सोलह। सोलह में से बच्चों नौ जाएगा तो कितना आएगा? तो बच्चों सोलह में से नौ जाने पर कितना आएगा? सात। ठीक है, यहाँ पर कितना बच्चा बच्चों? तीन, क्योंकि यहाँ से हमने एक हासिल भेजी थी। तो बच्चों तीन में से तीन जाएगा तो कितना आएगा? जीरो, यानी खाली जगह में कितना आ जाएगा? चौहत्तर। दूसरा प्रश्न बच्चों, छह में से तीन जाएगा तो कितना आएगा? तीन। बच्चों सात में से आठ नहीं जाता, यहाँ से हासिल भेजेंगे, यहाँ पे हो जाएगा तीन, यहाँ पे हो जाएगा सत्रह। बच्चों सत्रह में से आठ गया तो कितना आएगा? नौ। बच्चों तीन में से एक जाएगा तो कितना आएगा? दो। अगला बच्चों नौ में से सात जाएगा तो दो, छह में से तीन जाएगा तो तीन, और सात में से तीन जाएगा तो बच्चों चार। आगे बच्चों प्रश्न संख्या दो, क्या करनी है? जोड़ करनी है। इसकी बच्चों 121 और 211 की। तो बच्चों 121 और 211 को जोड़ोगे तो कितना आ जाएगा? 232। अगला बच्चों दो सौ छियासठ और 232 को जोड़ना है, कितना आएगा बच्चों? चार सौ अट्ठानवे। कितना आएगा? चार सौ अट्ठानवे। फिर बच्चों 312 में क्या जोड़े कि 434 आ जाए? तो बच्चों 434 में से हम 312 को घटा देंगे। 434 में से किसको घटाएंगे? 312 को। तो बच्चों चार में से दो गया तो दो, तीन में से एक गया तो दो, और चार में से तीन गया तो एक। यानी बच्चों 312 में हमें क्या जोड़ना पड़ेगा? 122 को जोड़ना पड़ेगा। अगला बच्चों 399 में से 126 को घटाएंगे तो ये जो खाली संख्या है ये आ जाएगी। तो 399 में से घटाना है 126 को। नौ में से छह गया तीन, नौ में से दो गया सात, तीन में से एक गया दो, कितना आएगा बच्चों खाली जगह में? दो सौ तिहत्तर। यानी बच्चों दो सौ तिहत्तर के साथ 126 को जोड़ने पर कितना आएगा? 399। आगे बच्चों प्रश्न संख्या तीन, एक पुस्तक में कुल 324 पृष्ठ है, रमा ने दो सौ तैंतालीस पढ़ लिए, अब रमा को और कितने पढ़ने हैं, यानी बाकी कितने हैं? तो बच्चों हम कहेंगे शेष पृष्ठ, शेष पृष्ठ, ठीक है, जो पढ़ने बाकी है, शेष पृष्ठ जो पढ़ने बाकी है।
तो बच्चों कुल कितने थे? कुल थे आपके 324। इसमें से कितने पढ़ लिए? 243। तो बच्चों 324 में से 243 को घटाना है, तो बच्चों ये कितना आएगा? ये बच्चों आ जाएगा इक्यासी। ठीक है, तो इक्यासी पेज अभी पढ़ना बाकी है। आगे बच्चों प्रश्न संख्या चार, चार सौ तिरासी में कितने जोड़े कि सात सौ पिचासी प्राप्त हो? तो बच्चों कैसे लिखेंगे? चार सौ तिरासी प्लस यहाँ पर ब्रैकेट में क्या जोड़ना है कि कितना आ जाए सात सौ पिचासी। तो बच्चों आंसर क्या होगा? आंसर निकालेंगे बच्चों, सात सौ पिचासी में से बच्चों आपको कितना घटाना है? चार सौ तिरासी घटा देना है। तो बच्चों कितना आ जाएगा? ये आ जाएगा बच्चों तीन सौ दो, यानी कि चार सौ तिरासी के साथ कितना जोड़ना पड़ेगा? तीन सौ दो जोड़ना पड़ेगा, ताकि बच्चों कितना आ जाए? सात सौ पिचासी आ जाए। ठीक है, आगे बच्चों प्रश्न संख्या पांच, दिए गए सवालों को संक्रिया के रूप में लिखकर हल कीजिए, यानी एक समीकरण के रूप में लिखकर हल करना है। बच्चों पहला प्रश्न, शंकर के पिता तीन सौ पच्चीस रुपए कमा कर लाए और शंकर की मां छह सौ अट्ठाईस रुपए कमा कर लाए। ठीक है, तो मां और पिता ने कमाए हुए रुपयों को एक खाली बक्से में रखा, उस बक्से में कुल कितने रुपए हैं? तो बच्चों कुल रुपए, तो बच्चों कुल रुपए बराबर क्या करना है? सबको जोड़ना है। तो बच्चों तीन सौ पच्चीस प्लस छह सौ अट्ठाईस, बच्चों दोनों की जोड़ करोगे कितना आ जाएगा? नौ सौ तिरपन। कितना आ जाएगा बच्चों? नौ सौ तिरपन रुपए। यही आपका उत्तर है। ठीक है बच्चों, आगे प्रश्न संख्या इसी का दो, शंकर के पिता पांच सौ उनसाठ रुपए कमा कर लाए और शंकर की मां भी कुछ रुपए कमा कर लाई। मां और पिता ने कमाए हुए रुपयों को जब एक खाली बक्से में रखा तो बक्से में कुल रुपए कितने हो गए? नौ सौ अट्ठानवे। अब बताइए मां कितने रुपए कमाकर लाई? तो बच्चों कुल रुपए, या बच्चों हम कह सकते हैं कि मां कमाकर कितने रुपए लाई, तो बच्चों हम लिखेंगे कि मां के द्वारा कमाए गए रुपए, मां के द्वारा, मां के द्वारा कमाकर लाए गए रुपए। ठीक है, तो बच्चों कुल कितने हैं? नौ सौ अट्ठानवे। इसमें से शंकर के पिताजी ने कितने कमाए हैं? पांच सौ उनसाठ। तो बच्चों पीछे कितने बच्चे? पीछे बच्चे बच्चों चार सौ उनचालीस रुपए। ये किसने लाए हैं? ये शंकर की मां ने कमाकर लाए हैं। ठीक है, अगला बच्चों, शंकर के पिता कुछ रुपए कमा कर लाए और शंकर की मां दो सौ उनतीस रुपए कमा कर लाई। जब इन इन पैसों को बक्से में रखा तो कुल कितने हो गए? आठ सौ बीस। तो पिता कितने रुपए कमा कर लाए? तो बच्चों पिता के द्वारा कमा कर लाए गए रुपए, पिता के द्वारा कमा कर लाए गए रुपए। तो बच्चों कुल कितने हैं? 820। इसमें से शंकर की मां ने कितने कमाए हैं? दो सौ उनतीस। तो पीछे कितना बचा? पीछे बचा बच्चों पांच सौ इक्यानवे। कितना बचा बच्चों? पांच सौ इक्यानवे। ये किसने कमा के लाए हैं बच्चों? शंकर के पिता ने ये पैसे कमा कर लाए हैं। ठीक है, तो बच्चों इस तरह हमने आपके कार्यपत्रक 24 के सभी प्रश्नों के उत्तर बहुत अच्छे से जान लिए हैं। उम्मीद करता हूं सभी प्रश्नों के उत्तर आपको अच्छे समझ में आए होंगे। तो क्लास देखने के लिए आप सभी को धन्यवाद। यदि आपको मेरी क्लास और मेहनत पसंद आई है तो बच्चों लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।